Hello friends, आज हम any more as a two words and any more as a single word में डिफरेंस देखेंगे। जब एनी और मोर के बीच में स्पेस होता है, वह सेंटेंस में या तो डिटर्मिनर का काम करता है या फिर प्रोनाउन का काम करता है। जब ANYMORE के बाद कोई नाउन आता है, वहाँ पर ANYMORE डिटर्मिनर का काम करता है, लेकिन जब ANYMORE अकेले आता है उसके बाद कोई नाउन नहीं आता, वह प्रोनाउन का काम करता है। जबकि any more without any space between any and more means as a single word use करते हैं, वो सेंटेंस में एडवर्ब का काम करता है, मतलब वर्ब को क्वालिफाई करता है, वर्ब की विशेषता बतलाता है। जैसे I don't have any more problems means मेरे पास और कोई समस्याएं नहीं हैं। ओके, ANYMORE जब दो वर्ड्स के रूप में यूज़ होता है, क्वांटिटी को बताता है, quantity of the noun. Okay, uncountable noun या फिर प्लूरल काउंटेबल नाउन हो सकता है। जबकि I don't have problems any more, दूसरा सेंटेंस, मेरे पास अब समस्याएं नहीं हैं, means I had problems earlier, पहले समस्याएं थीं बट अब now I don't have problems. तो यहाँ पर ANYMORE जो है मतलब देता है अब, एडवर्ब का काम करता है, टाइम बताता है यहाँ पर कि अब हमारे पास समस्याएं नहीं हैं। I don't have any more problems, यही सेंटेंस था, हमने वहाँ पहले बताया कि हमारे पास और समस्याएं नहीं हैं। ओके, और समस्याएं नहीं हैं, कोई और समस्याएं नहीं हैं। ओके, यहाँ पर ANYMORE एक डिटर्मिनर की तरह यूज हुआ है क्योंकि प्रॉब्लम्स नाउन है। अब दूसरा सेंटेंस है, do you have any more money, क्या आपके पास कुछ और पैसे हैं, कुछ और धन है। ओके, तो इस तरीके से ANYMORE का यूज एक नेगेटिव सेंटेंस या फिर इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हो सकता है, अफर्मेटिव सेंटेंस में यूज़ नहीं होता। अफर्मेटिव में यूज़ करना है तो सम मोर का यूज़ किया जा सकता है। ओके, अब यहाँ डिटर्मिनर के रूप में यूज़ हुआ है पहला और दूसरा सेंटेंस क्योंकि इनके साथ नाउन है, प्रॉब्लम्स और मनी। तीसरा sentence, I don't have any more, मेरे पास और अधिक नहीं है। क्या नहीं है? पैसा नहीं है। I don't have any more, तो यहाँ ANYMORE मनी को बता रहा है। इस तरीके से ANYMORE के बाद कोई नाउन नहीं है जो कि प्रोनाउन का काम कर रहा है। अब नीचे के जो दो सेंटेंसेस हैं, यहाँ पर ANYMORE एक एडवर्ब का काम कर रहा है क्योंकि यहाँ पर वर्ब की विशेषता बतला रहा है। I don't work there any more, मैं वहाँ अब काम नहीं करता हूँ या आजकल मैं वहाँ काम नहीं करता हूँ। ओके, तो यहाँ पर टाइम को बताता है any more. Can you stay there any more, क्या आप वहाँ और रुक सकते हैं और समय तक रुक सकते हैं। तो यहाँ पर ANYMORE टाइम को बताता है। ओके, इस तरीके से हम यहाँ पर देखते हैं कि ANYMORE के दो मतलब होते हैं, एनी लॉन्गर या फिर नाउ या फिर nowadays. I don't want to live with you any more, मैं तुम्हारे साथ और अधिक नहीं रहना चाहता। मतलब एनी लॉन्गर मीन्स फ्यूचर में हम और अधिक समय तक तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहते। ओके, दूसरा sentence, I don't live with you any more, मैं अब या आजकल तुम्हारे साथ नहीं रहता हूँ। तो इस प्रकार ANYMORE जब एक साथ यूज़ होते हैं तो उनका मतलब या तो एनी लॉन्गर होता है या तो नाउ डेज होता है। Thanks for watching.